भारत में ज्यादातर लोग टैक्स प्लानिंग के नाम पर या टैक्स बचाने के लिए वित्त वर्ष के आखिरी दो से तीन महीने में निवेश करते हैं। टैक्स बचाने के लिए लोग म्यूचुअल फंड्स का इस्तेमाल भी करते हैं और इसके लिए Tax Saver Funds सबसे पसंदीदा ऑप्शन है, जिन्हें हम ELSS या इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम्स के नाम से भी जानते हैं। लेकिन जब किसी एक कैटेगरी के फंड को चुनने का समय आता है तो कई सारे विकल्प सामने आते हैं, बहुत कंफ्यूजन होता है और उनमें भी अगर दो सबसे मजबूत या एक जैसे फंड्स में से किसी एक का चुनाव करना हो तो काफी मुश्किल हो जाती है। लेकिन आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि आपकी इसी मुश्किल को आसान करने में और बेहतर फंड का चुनाव करने में हम आपकी मदद करेंगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं Money9, मैं हूं संदीप ग्रोवर और Mutual Fund मुकाबला में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। क्योंकि आज हमारा फोकस टैक्स प्लानिंग पर है, इसीलिए दो Tax Saver Funds पर आज हम चर्चा करेंगे। इसके लिए हम आपके सामने रखेंगे Money9 की ओर से तैयार किए गए नौ पैमाने। इन नौ पैमानों की ओर बढ़ें उससे पहले आपको बता दें कि आज हम बात करेंगे HDFC Tax Saver Fund और Mirae Asset Tax Saver Fund की, और इन दोनों फंड्स के बीच होगा आज का मुकाबला। तो HDFC Tax Saver Fund और Mirae Asset Tax Saver Fund की किन पैरामीटर्स पर चर्चा होगी, आइए पहले वो देख लेते हैं कि वो कौन से वो नौ, नौ पैमाने हैं जो कि Money9 ने आपके लिए तैयार किए हैं, जिन पैमानों पर इन दोनों फंड्स की हम चर्चा करेंगे, इनकी तुलना करेंगे। पहला है निवेश का उद्देश्य, यानी कि इन्वेस्टमेंट का ऑब्जेक्टिव। ये Mutual Fund में जब कोई भी निवेश करता है तो ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि फंड का इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव क्या है, क्योंकि आप भी किसी एक ऑब्जेक्टिव के साथ ही निवेश करते हैं। लंबी अवधि के लिए खासतौर पे सलाह दी जाती है कि आप Mutual Fund में निवेश करिए किस उद्देश्य के साथ। कोई आपका घर खरीदना है, कोई आपको किस कोई शादी करनी है अपने बच्चे की, या आपको खुद की करनी है, कुछ और चीज़ है, चाहे वो एजुकेशन की प्लानिंग है, चाहे खुद के लिए आप अब्रॉड घूमने जाना चाहते हैं या अपने बच्चे की पढ़ाई के लिए पैसा सेव करना चाहते हैं, इन सबको मिला के देखा जाए तो एक इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव होता है जिस उद्देश्य के साथ आप Mutual Fund में निवेश करते हैं, वो आप जिस Mutual Fund का चुनाव कर रहे हैं उस उद्देश्य के साथ मिलना चाहिए। ये सबसे पहला पैमाना है, इसीलिए इसको सबसे पहला नंबर, जो पहला पायदान है, इसको दिया गया है। फिर आता है एनएवी और एक्सपेंस रेशो, यानी कि जो आप फंड खरीदेंगे किस एनएवी पे आपको मिल रहा है, और वो एनएवी डिसाइड होता है एक्सपेंस रेशो के बाद, यानी कि जो खर्चे आ, किसी Mutual Fund को चलाने में किसी एक एएमसी को लगते हैं, उन खर्चों को घटाने के बाद नेट ऑफ एक्सपेंस रेशो जो एनएवी होती है उस पर आपको पैसा लगाने का मौका मिलता है। न्यूनतम एसआईपी और एग्जिट लोड कितना है, यानी कि आप आपका जो बजट है, आप जितने पैसे किसी फंड में हर महीने लगाना चाहते हैं, अगर आप एसआईपी के जरिए जाना चाहते हैं तो क्या उससे आपका जो फंड है, जो न्यूनतम एसआईपी की परमिशन वो आपको देता है, क्या उससे वो मेल खाती है। फिर निकालने के वक्त आपको एग्जिट लोड कितना लगेगा, कितना खर्च निकालने के टाइम के लगेगा, वो आपको एग्जिट लोड से पता चलता है, ये भी हम आपको बताएंगे। कितना आकार है उतना, कितना बड़ा फंड है वो, उसके जो ए यू एम्स हैं उससे पता चलता है। इसके बारे में भी चर्चा करेंगे कि जो दोनों फंड्स हैं उनका ए यू एम कितना है, उससे पता चलेगा कि कितने ज़्यादा इन्वेस्टर्स जो हैं वो इनके साथ जुड़े हुए हैं। साथ ही फंड मैनेजर कौन है, उनका स्टाइल ऑफ इन्वेस्टिंग क्या है, किन स्टॉक्स के ऊपर ज़्यादा फोकस रहता है, कैसे वो इन्वेस्ट करते हैं, उसके बारे में बातचीत करेंगे। वो टॉप होल्डिंग्स क्या है, उससे आपको इस चीज़ का अंदाज़ा लगेगा। फिर किस बेंचमार्क को ये दोनों फंड्स फॉलो करते हैं वो भी आपके सामने रखेंगे, और उस बेंचमार्क की तुलना में इन दोनों फंड्स ने किस तरह के रिटर्न्स डिलीवर किए हैं, बेंचमार्क से तुलना करेंगे कि बेंचमार्क ने कैसा परफॉर्म किया है, उसके वीजा भी इन दोनों फंड्स का परफॉर्मेंस कैसा है वो भी आपके सामने रखेंगे। जोखिम कितना है, जोखिम और इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव, ये दो मेन चीजें हैं जो कि आपकी जो प्रोफाइल है और जिस फंड का आप चुनाव कर रहे हैं, इन दोनों का मेलजोल होना बहुत ही अहम है। और आखिर में एक्सपर्ट की राय लेंगे, जिससे हम कहीं ना कहीं एक नतीजे के ऊपर पहुंचेंगे कि क्या टैक्स बचाने के लिए HDFC Tax Saver Fund ज़्यादा बेहतर है या फिर Mirae Asset Tax Saver Fund। और आज के जो हमारे एक्सपर्ट हैं आपको उनसे भी मिलवा देता हूं। Certified financial planner Jitendra Solanki ji आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं। जितेंद्र सर, हमेशा की तरह Money9 पर आपका बहुत बहुत स्वागत है, धन्यवाद अपना समय देने के लिए।
नमस्कार संजीव जी।
नमस्कार सर। आ, सर मैं आपके पास आऊंगा, आ, आपकी राय लूंगा कि इन दोनों फंड्स में से किसका चुनाव करना चाहिए, लेकिन उससे पहले आ, मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो नौ पैरामीटर्स हमने आ, तैयार किए हैं उनकी ओर बढ़ते हैं। एक एक करके आपको डिटेल में बताता हूं कि इन दोनों फंड्स का इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव क्या है, उससे शुरुआत करते हैं। और ये आपके सामने HDFC Tax Saver Fund का जो इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव है वो है इक्विटी और इक्विटी से जुड़ी सिक्योरिटीज वाले पोर्टफोलियो के जरिए कैपिटल बढ़ाना, यानी कि कैपिटल एप्रिसिएशन और पैसा कमाना, यानी कि आय जनरेट करना, इनकम जनरेट करना, ये इनका उद्देश्य है। यानी कि ये शेयरों में या शेयरों से जुड़े हुए जो भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं उसमें ये निवेश करेंगे, उसका पोर्टफोलियो बनाएंगे और उसी से ही कैपिटल एप्रिसिएशन और साथ ही साथ जो इनकम जनरेशन है उसका काम करेंगे। तो ये आप देख लीजिए, अगर आप HDFC Tax Saver Fund में निवेश कर रहे हैं, क्या इसी ऑब्जेक्टिव के साथ आपने भी जब निवेश की शुरुआत करी या निवेश के बारे में सोचा है, क्या इससे मेलजोल खाता है, इसके आधार पर आप फैसला ले सकते हैं। अब जरा Mirae Asset Tax Saver Fund की ओर बढ़ते हैं, उनका उद्देश्य क्या कहता है। वो कहते हैं कि शेयरों और सिक्योरिटीज से बने डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो में लंबी अवधि के नजरिए के साथ पैसा बनाने के उद्देश्य से हम निवेश करते हैं। तो ज्यादा कोई फर्क नहीं है। ये कह रहे हैं कि हम डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बनाएंगे, वो कह रहे थे कि इक्विटी और इक्विटी से जुड़े हुए इंस्ट्रूमेंट्स ये हम अपने पोर्टफोलियो में शामिल करेंगे, उससे कैपिटल एप्रिसिएशन यानी पूंजी को बढ़ाएंगे और साथ ही साथ आय कमाएंगे। फिर बाद में जो यूनिट होल्डर्स होते हैं जो उस फंड में पैसा लगाते हैं उनके बीच में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। कोई ज़्यादा फर्क नहीं है दोनों के इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव की जहां तक बात है। केवल मेरे एसेट के केस में अगर आप देखेंगे तो ये कह रहे हैं कि हम डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बनाएंगे। इसके ऊपर और भी चर्चा करेंगे, मैं जितेंद्र जी के साथ भी इसके ऊपर बातचीत करूंगा। हम जरा दूसरे पैमाने की ओर बढ़ते हैं। दूसरा पैमाना, और दूसरा पैमाना है एनएवी और एक्सपेंस रेशो का, ये आपके सामने है। अगर आप HDFC tax saver fund की बात करेंगे तो एनएवी आपको नजर आएगी साढ़े आठ सौ रुपये के आसपास की, और जो एक्सपेंस रेशो है वो करीब सवा एक परसेंट के आसपास का है। मैं आपको समझाता हूं अभी कि एक्सपेंस रेशो क्या होता है और इसके मायने क्या है, इसके महत्व क्या है जब आप किसी Mutual Fund में निवेश करते हैं। Mirae Asset Tax Saver Fund के पहले बात कर लेते हैं कि एनएवी क्या है, उसका साढ़े तैंतीस रुपये का है, और इनका जो एक्सपेंस रेशो आप देखेंगे दोनों को अगर आप कंपेयर करें तो Mirae Asset Tax Saver Fund का जो आपको एक्सपेंस रेशो है लगभग आधा नजर आएगा, आधा फीसदी के आसपास है, और यहाँ पे आप देखेंगे सवा एक फीसदी के आसपास का है। जरा पहले समझिए कि एक्सपेंस रेशो क्या होता है। देखिए, किसी भी Mutual Fund हाउस को चलाने में जो खर्चे लगते हैं, जिसमें एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट है, उनका जो फंड मैनेजर के कॉस्ट हैं, और भी बहुत सारे खर्चे होते हैं जिसमें एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस भी होते हैं, ऐसे कई सारे खर्चे हैं। उन सब तमाम तरह के खर्चों को अगर आप मिला लीजिए तो जो एयूएम, जिसकी हम आगे बातचीत भी करेंगे कि कितना एयूएम है, उसी जो पैसा इकट्ठा हो रहा है उसी में से ही वो चार्जेस डिडक्ट किए जाते हैं, और उसी एयूएम के साइज के ऊपर ही डिपेंड करता है कि इनका जो एक्सपेंस रेशो है वो कितना है। और एचडीएफसी के केस में ये क्यों ज़्यादा है ये आपको एयूएम में भी पता चल जाएगा। जब मैं एयूएम आपके सामने एक पैमाना है वो रखूंगा तो HDFC Tax Saver Fund की जहां तक बात है तो आपको एक्सपेंस रेशो के मामले में, यानी कि खर्च की जहां तक बात है, तो आपको HDFC Tax Saver Fund Mirae Asset Tax Saver Fund से अगर आप कंपेयर करेंगे तो महंगा नजर आएगा, यानी कि जो चार्जेस हैं वो HDFC Tax Saver Fund के आपको ज्यादा नजर आएंगे, थोड़ा महंगा नजर आएगा चार्जेस की जहां तक बात है। अब जरा तीसरे पैमाने की ओर बढ़ते हैं और समझते हैं कि न्यूनतम एसआईपी यानी कि न्यूनतम निवेश आप कितना कर सकते हैं, और जब आप पैसा निकालेंगे तो एग्जिट लोड यानी कि खर्चा तब कितना लगेगा। न्यूनतम आप एसआईपी सौ रुपए की कर सकते हैं। एक मुश्त निवेश यानी कि जो लमसम इन्वेस्टमेंट है वो पांच सौ रुपए का हो सकता है आपका एचडीएफसी के टैक्स सेवर फंड में। जहां तक Mirae Asset Tax Saver Fund की बात है तो चाहे आप एसआईपी की बात करें, चाहे आप एक मुश्त निवेश की बात करें या लमसम निवेश की बात करें, दोनों केस में आपको पांच सौ रुपए कम से कम करना होगा। Mutual फंड्स के केस में अगर आप देखें तो ज़्यादातर निवेशक जो फाइनेंशियल प्लानर्स हैं वो आपको यही बताएंगे कि आपको एसआईपी के जरिए जाना चाहिए, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान होना चाहिए, यानी कि हर महीने कुछ अमाउंट आपको फिक्स कर लेना चाहिए, उतना निवेश आपको Mutual फंड्स में जरूर करना चाहिए जिसे हम एसआईपी कहते हैं। और अगर आप सौ रुपये से भी निवेश करना चाहते हैं, सौ रुपये से निवेश की शुरुआत करना चाहते हैं, तो HDFC Tax Saver Fund आपको ये भी ऑप्शन देता है कि आप सौ रुपये हर महीने लगाइए तो भी आप इस फंड में निवेश कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लमसम निवेश करते हैं, कोई कारोबारी हैं या आपकी फिक्स्ड इनकम नहीं है, हर महीने आपको रेगुलर इनकम नहीं आती, आप कह रहे हैं कि मैं इनकम तो जनरेट करता हूं लेकिन उसमें मुझे श्योरिटी नहीं है कि हर महीने उतनी इनकम आएगी नहीं आएगी, इसलिए मैं एक मुश्त ही निवेश कर सकता हूं, तो आप पांच सौ रुपये का निवेश कर सकते हैं। अब एग्जिट लोड की बात करते हैं।
दोनों फंड्स में अगर आप देखेंगे तो एग्जिट लोड आपको नहीं नजर आएगा, यानी कि कोई भी एग्जिट लोड इन दोनों फंड्स में नहीं है। ऐसा इसलिए है क्योंकि जब आप Tax Saver Funds में निवेश करते हैं, जिन्हें हम ELSS यानी इक्विटी लिंक सेविंग स्कीम से नाम से भी जानते हैं, उनमें तीन साल का लॉक इन होता है, यानी कि आपका जो पैसा है वो तीन साल के लिए फिक्स हो जाता है, लॉक इन हो जाता है। तो उस लिहाज से देखा जाए ज़्यादातर टैक्स प्लानिंग जब होती है तो साल के दो तीन महीनों में होते हैं, आखिरी जो वित्त वर्ष के दो तीन महीने होते हैं, यानी कि जनवरी फरवरी मार्च में होती है। और जल्दी जल्दी में हड़बड़ी में हम अमूमन पढ़ना जानना भूल जाते हैं कि इनकी कंडीशंस क्या हैं। और ELSS का या Tax Saver Fund का अगर आप देखेंगे तो सबसे बड़ी कंडीशन यही है कि जब आप पैसा लगाते हैं तो वो तीन साल के लिए फिक्स हो जाता है, लॉक इन हो सकता हो जाता है, आप उसको निकाल नहीं सकते, विड्रॉ नहीं कर सकते, चाहे कोई भी सिचुएशन बन जाए। तो उस लिहाज से देखा जाए जब आप ELSS में पैसा लगाएं तो ज़रूर इस चीज़ का ध्यान रखें, चाहे वो HDFC का फंड हो चाहे वो Mirae Asset का फंड हो, आपका पैसा तीन साल के लिए लॉक इन हो गया है, तीन साल के बाद ही आप पैसा निकाल पाएंगे। लेकिन अच्छी बात यह है एग्जिट लोड कोई नहीं है, यानी कि जब पैसा आप निकालेंगे तब आपका कोई भी खर्चा नहीं लगेगा। अब जरा हम चौथे पैमाने की ओर बढ़ते हैं और ये देखते हैं नेट एसेट्स यानी AUM। जैसे मैं आपको बता रहा था एक्सपेंस रेशो इसके ऊपर काफी डिपेंड करती है। अगर आप HDFC Tax Saver Fund की बात करेंगे तो 9,900 करोड़ रुपए के आसपास का AUM यानी कि जो नेट इनके जो एसेट्स अंडर मैनेजमेंट है वो आपको नजर आएंगे। और Mirae Asset Tax Saver Fund की आप बात करेंगे तो चौदह हज़ार करोड़ रुपए के आसपास का टोटल फंड है जो एक्यूमुलेट हो चुका है, जिसको इनके फंड मैनेजर्स इन्वेस्ट करते हैं या जिनको मैनेज करते हैं। अब मैं आपको बता रहा था कि एक्सपेंस रेशो क्यों ज़्यादा है HDFC की। देखिए जितना ज़्यादा ये रकम होगी उतना ही जो एक्सपेंस रेशो है यानी कि जो अमाउंट, परसेंटेज अमाउंट जो चार्जेस के तौर पे लिया जाएगा वो कम होगा जितना ज़्यादा फंड का वैल्यू होगा। क्योंकि Mirae Asset Tax Saver Fund की वैल्यू ज़्यादा है, ज़्यादा एसेट्स हैं इनके पास, ज़्यादा लोगों ने निवेश कर रखा है, ज़्यादा पैसा है जो कि फंड मैनेजर मैनेज कर रहा है, तो उस लिहाज से खर्चा तो फिक्स है कि इतना खर्चा होना ही है। तो जितना ज़्यादा आपके पास फंड की अवेलेबिलिटी है उतना परसेंटेज वाइज आप देखेंगे कि कम खर्चा है जो कि आपको बेयर करना पड़ता है। और हूबहू आप देखिए इस केस में देखने को मिल भी रहा है, चूंकि यहाँ पे AUMs कम है HDFC Tax Saver Fund की, तो आपको परसेंटेज वाइज जो खर्चा है वो ज़्यादा नजर आता है। 1.17% का एक्सपेंस रेशो था और Mirae Asset का 0.54% का यानी कि आधा परसेंट के आसपास का ही खर्चा यहाँ पे लगता है। तो ये जो AUM होता है इससे आपको एक तो आकार का पता चलता है और इसी AUM के आधार पे ही आपका जो खर्चा है जब आप किसी Mutual Fund में निवेश करते हैं वो निर्धारित होता है और उसी के बेसिस पे आपकी NAV निर्धारित होती है। तो तीनों चीजें कहीं ना कहीं इस तरह से आपको लिंक्ड नजर आती है, जो जब आप किसी फंड में निवेश करते हैं तो उसका आकार इसलिए इंपॉर्टेंट होता है कि उसी के बेसिस पे आपकी एक्सपेंस रेशो और फिर उसके ऊपर ही इन टर्न आपका जो NAV है वो डिसाइड होता है, जिसके बेसिस पर जिस जिस अमाउंट पे आपको यूनिट्स अलॉट होती हैं जब आप किसी Mutual Fund में पैसा लगाते हैं। तो ये तो हो गया चौथा पैमाना। अब आगे बढ़ते हैं, पांचवें पैमाने की ओर बढ़ते हैं और ये है बेंचमार्क इंडेक्स, यानी कि जब ये फंड तैयार किए गए हैं, ये फंड अपना आ, कौन सा एक बेंचमार्क है जिसको फॉलो करते हैं। दोनों केस में अगर आप देखेंगे तो निफ्टी 500 ये दोनों ही बेंचमार्क इंडेक्स के तौर पे इसे फॉलो करते हैं। यानी कि जिस तरह का कॉम्पोजिशन आपको निफ्टी 500 का नजर आएगा या जो स्टॉक्स आपको निफ्टी 500 इंडेक्स में नजर आएंगे, ये उन्हीं स्टॉक्स में ही इन्वेस्ट करते हुए आपको नजर आएंगे। यानी कि इसी इंडेक्स के जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, जो इस इंडेक्स में मौजूद स्टॉक्स हैं, उसी के आधार पर ही आपका जो फंड मैनेजर है, जिस फंड का भी आप चुनाव करें, चाहे HDFC Tax Saver Fund का या Mirae Asset Tax Saver Fund का, इन्हीं 500 स्टॉक्स में ही आप देखेंगे जो दोनों फंड मैनेजर्स हैं वो इन्वेस्ट करते हुए नजर आएंगे। इसीलिए आप देखेंगे जब मैं आपको इनकी टॉप होल्डिंग्स की लिस्ट दिखाऊंगा, उसमें भी आपको जो स्टॉक्स हैं वो काफी सारे स्टॉक्स आपको कॉमन भी नजर आएंगे। तो बेंचमार्क इंडेक्स जहां तक बात है वो निफ्टी 500 है। इनके रिटर्न्स भी हम कंपेयर करेंगे दोनों फंड्स के आ, कि बेंचमार्क इंडेक्स के वीजा भी इन दोनों फंड्स ने कैसा परफॉर्म किया है। तो अगले पैमाने की ओर बढ़ते हैं, उसमें देखते हैं कि इन दोनों फंड्स के जो फंड मैनेजर है, पहले वो मैं आपको बताता हूं। फंड मैनेजर की जहां तक बात है तो वैसे आपको ये एक एक नाम नजर आएगा कि HDFC Tax Saver Fund की जहां तक बात है तो रोशी जैन, ये इनके फंड मैनेजर हैं। हालांकि दो, तीन या चार फंड मैनेजर भी हो सकते हैं। इसमें कुछ रेशियोज होते हैं जो कि असाइन किए जाते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा जो वेटेज है वो रोशी जैन को दिया गया है। इसके अलावा भी दो एक नाम और भी या तीन नाम आपको और भी नजर आ जाएंगे जो कि मिराए एसेट के, के केस में भी हो सकता है। इस केस में आप देखेंगे कि नीलेश सुराना इनके फंड मैनेजर हैं, जिनका शायद ज़्यादा से होता है, ज़्यादा वेटेज होता है जब किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट किया जाता है या जब कोई निवेश का फैसला लिया जाता है, तो इनका जो वेटेज है फैसला लेने में वो शायद ज़्यादा होता है। इसलिए आप देखेंगे इनका जो नाम है फंड मैनेजर की लिस्ट में आपको ऊपर नजर आएगा। एचडीएफसी के केस में रोशी जैन और इस केस में अगर आप देखेंगे तो नीलेश सुराना ये इनके फंड मैनेजर हैं। अब जरा इनकी टॉप होल्डिंग्स के ऊपर देखिए। जैसे मैंने आपको कहा था कि इनकी जो टॉप होल्डिंग्स हैं उसमें आपको कुछ कॉमन नाम नजर आएंगे। एचडीएफसी बैंक भी है, आईसीआईसीआई बैंक भी यहाँ पे कॉमन है, इन्फोसिस का नाम भी आपको कॉमन नजर आएगा। तो तीन स्टॉक्स तो हैं कम से कम जो कि आपको कॉमन नजर आएंगे दोनों केस में। एचडीएफसी बैंक का अगर आप HDFC Asset Tax Saver Fund की बात करेंगे तो सवा नौ परसेंट का वेटेज है, इतना निवेश उन्होंने कर रखा है। आईसीआईसीआई बैंक में नौ परसेंट, साढ़े पाँच से छः छः परसेंट के बीच में भारती एयरटेल, इन्फोसिस और एसबीआई, ये इनके टॉप होल्डिंग्स हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे स्टॉक्स हैं जिनमें इन्होंने निवेश कर रखा है, लेकिन ये टॉप होल्डिंग्स हैं जहां तक HDFC Tax Saver Fund की बात है। इसी तरह आप मिराए के केस में बात करें तो एचडीएफसी बैंक साढ़े आठ परसेंट, रिलायंस इंडस्ट्रीज करीब पौने सात फीसदी, इतना ही आईसीआईसीआई बैंक है, और साढ़े चार से सवा पांच फीसदी के बीच में एक्सिस बैंक और इन्फोसिस। यानी कि इन दोनों स्टॉक्स में अगर आप कॉमन कुछ फंड मैनेजर के स्टाइल ऑफ इन्वेस्टिंग की बात करें तो लार्ज कैप्स में, यानी कि जो बड़े स्टॉक्स हैं, जो दिग्गज स्टॉक्स होते हैं, उनमें ज्यादा एक्सपोजर है और जो ज्यादा वेट, जिनको ज्यादा निवेश कर रखा है जिन स्टॉक्स में, उनमें आप लार्ज कैप ज्यादा पाएंगे। ये दोनों केसेस में आप देख सकते हैं कि जो फंड मैनेजर की चॉइस है वो लार्ज कैप्स की तरफ ज्यादा आपको पिवटेड नजर आएगी और वहां पे ही आप देखेंगे ज्यादा इन्वेस्टमेंट होता हुआ नजर भी आ सकता है। अब ये क्यों हम आपको सामने आपके रख रहे हैं, क्यों आपको दिखा रहे हैं? क्या आप भी जब स्टॉक मार्केट में पैसा लगाना चाहते हैं इसी तरह के ही स्टॉक्स हैं जिनमें आप पैसा लगाना चाहते हैं?
ये वो स्टाइल ऑफ इन्वेस्टिंग आपको पसंद आ रही है या आपकी सोच से मैच कर रही है तो आप इन फंड्स का चुनाव कर सकते हैं। इसलिए हम आपके सामने रख रहे हैं कि इससे आपको अंदाजा लगेगा कि जो मेरा फंड मैनेजर है, जिस फंड में मैं पैसा लगाने जा रहा हूं या लगाने जा रही हूं, क्या उसकी सोच मेरे से मिलती जुलती है, क्या वो उसी तरह के स्टॉक्स में पैसा लगाने वाले हैं जैसा मैं सोच रहा हूं या सोच रही हूं। तो इसको देखकर आप कहीं ना कहीं उसका डिसीजन ले सकते हैं। तो ये हुआ छठा पैमाना जिसमें हम आपको फंड मैनेजर और साथ ही साथ इनके जो टॉप होल्डिंग्स हैं, जो स्टाइल ऑफ इन्वेस्टिंग है, उसके बारे में भी जानकारी दी। अब जरा सातवें पैमाने की ओर बढ़ते हैं और वो है फंड्स के रिटर्न, यानी कि इन दोनों फंड्स ने कैसा परफॉर्म किया है। और ये बेंचमार्क फंड के बेंचमार्क इंडेक्स जो है निफ्टी 500 जैसे, जैसे हमने आपको बताया था, उसके रिटर्न किस तरह के हैं, उन दोनों के बेसिस पे देखेंगे तो ये दोनों फंड्स ने मैच भी नहीं किया है अपने बेंचमार्क इंडेक्स को। हालांकि हर फंड मैनेजर जब किसी बेंचमार्क को फॉलो करता है, यही सोच यही मंशा अपने मन में रखता है कि मैं बेंचमार्क को बीट करूंगा। बीट करूंगा यानी कि जितना रिटर्न उस इंडेक्स ने दिया है, उस बेंचमार्क इंडेक्स ने दिया है, उससे ज़्यादा रिटर्न मेरे फंड का आना चाहिए। इसी उद्देश्य के साथ, इसी एम के साथ, इसी लक्ष्य के साथ एक फंड मैनेजर अपने निवेश की शुरुआत करता है। हालांकि चलिए निफ्टी 500 के रिटर्न्स को तो दोनों फंड मैनेजर्स बीट नहीं कर पाए हैं, लेकिन ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो तीन साल, आप सोचेंगे कि एक साल, दो साल, तीन साल क्यों नहीं, एक साल की तो यहाँ पे गुंजाइश ही नहीं, क्योंकि जब आप पैसा लगाते हैं तो मैंने आपको कहा था कि तीन साल के लिए आपका पैसा लॉक इन हो जाता है। लॉक इन हो जाता है तो आपको कम से कम तीन साल के रिटर्न देखने होंगे। तो HDFC tax saver fund की बात करें तो साढ़े अठारह परसेंट के आसपास तीन साल में रिटर्न दिया है। वहीं आप Mirae Asset की बात करेंगे तो सवा उन्नीस परसेंट के आसपास के रिटर्न देखने को मिले हैं। लंबी अवधि यानी थोड़ा और आगे बढ़े, पांच साल में अगर आप देखेंगे तो एचडीएफसी पिछड़ता हुआ दिखा है। ये सालाना रिटर्न है, हर साल सवा नौ परसेंट के आसपास का रिटर्न आपको HDFC tax saver fund ने दिया है। लेकिन Mirae Asset tax saver fund की जहां तक बात है तो यहां पे आप देखेंगे साढ़े चौदह परसेंट का रिटर्न आपको नजर आएगा। दस साल में HDFC tax saver fund ने करीब चौदह परसेंट के आसपास रिटर्न दिया है। जब आप Mirae Asset की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको दस साल का ट्रैक रिकॉर्ड नहीं है, यानी कि इतना लंबा आ, अभी अभी ये लॉन्च हुए इतना टाइम नहीं हुआ है इस फंड को, जिस वजह से हम देख रहे हैं कि इसके जो रिटर्न्स हैं वो आपको 10 साल के लिए नहीं नजर आते। लेकिन पाँच साल में आप जरूर देखेंगे साढ़े चौदह परसेंट का सालाना रिटर्न जो है वो Mirae Asset tax saver fund ने दिया है, जो कि काफ़ी प्रॉमिसिंग नजर आता है। हालांकि बेंचमार्क को ये वाला जो फंड है वो भी बीट नहीं कर पाया, लेकिन हाँ, जब जो प्रतिद्वंदी जिसकी हम बात कर रहे हैं, जिसे हम कंपैरिजन कर रहे हैं HDFC tax saver fund से, उसके मुकाबले अगर आप देखेंगे तो रिटर्न्स के चार्ट पे आपको Mirae Asset tax saver fund जो है वो ज़्यादा बेटर, अच्छा, कहीं ना कहीं बीट करता हुआ नजर आ रहा है HDFC tax saver fund को। अब बढ़ते हैं आठवें पैमाने की ओर। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब आप किसी Mutual Fund में निवेश करते हैं तो आपको इस चीज़ को देखना होता है, इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव जो कि मैंने पहले बताया, और दूसरा है जोखिम यानी कि रिस्क कितना है। जब आप किसी Mutual Fund में निवेश करते हैं तो इतना जरूर समझ लीजिए कि उस Mutual Fund में निवेश करने का रिस्क कितना है, जो कि हर फंड हाउस या वो स्कीम जो है वो बताती है। और ये जो दोनों फंड्स हैं ये खुद बता रहे हैं हाई रिस्क है, बहुत ज़्यादा रिस्क है, बहुत ज़्यादा जोखिम है अगर आप इन दोनों फंड्स में निवेश करते हैं। इसीलिए आप देखें जब कोई हाई रिस्क Mutual Fund लॉन्च होता है या निवेश के लिए खुलता है तो वो साथ में ये भी बताता है कि ज़्यादा रिस्क वाले जो इक्विटी म्यूचुअल फंड्स हैं, जैसा कि ये दोनों हैं, उनमें अगर आप निवेश करते हैं तो पहले आपको अपने वित्तीय सलाहकार से सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। इसीलिए क्योंकि रिस्क बहुत ज़्यादा है और इसीलिए कहा भी जाता है कि एक इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव और दूसरा रिस्क। जितना आपका रिस्क है, जितना आप एपेटाइट आपका है, उतना ही क्या आपके फंड में भी उतना ही एपेटाइट है। अगर वो मैच करता है तो फिर आप उस फंड में निवेश कर सकते हैं। चलिए, तो आठ पैमाने हमने आपके सामने रख दिया है, लेकिन अब वक्त हो गया है इस मुकाबले के नतीजे को जानने का, और उसके लिए हम चलते हैं हमारे एक्सपर्ट के पास। और मैंने आपको बताया था कि जितेंद्र सोलंकी जी आज के हमारे एक्सपर्ट हैं। जितेंद्र सर, आपने ये सारे पैमाने देख लिए, किस तरह से इन दोनों फंड्स ने परफॉर्म किया है, कैसा रिटर्न है इनका, कितना एनएवी है, क्या आकार है, उसके बेसिस पे या कुछ और भी पैरामीटर्स जो आप बताना चाहें, आपका क्या फैसला है सर, इन दोनों फंड्स में से कौन सा फंड आपको पसंद है या टैक्स बचाने के लिहाज से दोनों में से कहां निवेश किया जा सकता है?
देखिए, दोनों इक्विटी ओरिएंटेड फंड है और दोनों ही इक्विटी मार्केट में निवेश करते हैं, लेकिन जब आप दोनों का कंपैरिजन करते हो तो HDFC tax saver fund large cap की तरफ ओरिएंटेड है और उसका पोर्टफोलियो भी आप देखेंगे कि मोर देन 90% जो है वो लार्ज कैप स्टॉक्स में पाएंगे।
हम्म। हम्म।
दूसरी तरफ अगर मीरे एसेट टैक्स सेवर को हम देखते हैं तो लार्ज एंड मिड कैप की कैटेगरी जो होती है उसमें फॉल करता है। तो अब क्योंकि लार्ज कैप बड़े ही you know ऐसे दौर से गुजर रहा है जहाँ पे कि लार्ज कैप की परफॉर्मेंस जो है वो हम नहीं देख पा रहे हैं, और वही रीजन भी है कि अगर हम लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस देखेंगे तो मीरे एसेट टैक्स सेवर की परफॉर्मेंस आपको ज्यादा अच्छी दिखाई देगी, क्योंकि उसके पास मिड और थोड़ा बहुत स्मॉल कैप का एक्सपोजर है। तो अगर मुझे लॉन्ग टर्म में निवेश करना है तो मैं मीरे एसेट टैक्स सेवर की तरफ जाना चाहूंगा। रिस्क कैटेगरी में दोनों बराबर हैं। मीरे एसेट टैक्स सेवर में भी थोड़ा सा वोलेटाइल हो सकता है क्योंकि मिड कैप और स्मॉल कैप का भी एक्सपोजर लेता है कंपैरिजन HDFC tax saver के। अदरवाइज अगर पोर्टफोलियो को मैं वैसे देखूं तो पोर्टफोलियो दोनों जो है पोर्टफोलियो लगभग आप सेम पाएंगे, सेक्टर्स जो है टॉप सेक्टर्स है वो भी आप जो है लगभग सेम पाएंगे दोनों में, बट जो डिफरेंस आपको दोनों में दिखाई देगा वो है वो जो एक्सपोजर लगभग 30% के अराउंड जो आप मीरा एसेट टैक्स सेवर में देखते हैं वो मिड और स्मॉल कैप की तरफ चला जाता है, वही उसके अच्छे रिटर्न का जो है रीजन बन रहा है। तो अगर मुझे दोनों को कंपेयर करना हो और मैं अब से फ्यूचर की अगर तरफ देख रहा हूं तो मैं large and mid cap category की तरफ जाना चाहूंगा, जहां पे Mirae asset tax saver HDFC tax saver को आ, मात देता है लॉन्ग टर्म रिटर्न।
ओके, तो दोनों फंड्स की जहाँ तक बात है तो दोनों में जोखिम सेम है, दोनों का इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन जैसे हमें जितेंद्र सर ने बताया कि जो मिड मिड और स्मॉल कैप का जो एक्सपोजर है वो मेरे Tax Saver Fund में अगर आप देखेंगे तो वो थोड़ा सा ज़्यादा है जहाँ तक HDFC Tax Saver Fund से अगर आप कंपेयर करें, और वही कारण है कि उसके जो रिटर्न्स है वो कहीं ना कहीं एच डी एफ सी से ज़्यादा रहे हैं। तो इससे आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि क्यों एच डी एफ सी पाँच साल के रिटर्न्स की जहाँ तक बात है वो मेरे Tax Saver Fund से क्यों कहीं ना कहीं पिछड़ता हुआ नजर आया है। जितेंद्र सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद आज हमारे साथ जुड़ने के लिए, लेकिन इससे पहले कि आप हमसे विदा लें, कोई डिस्क्लोजर जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहेंगे?
देखिए, पहला डिस्क्लोजर तो ये कि पर्सनल मेरा कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है अभी किसी भी Tax Saver स्कीम में, और दूसरा ये इक्विटी ओरिएंटेड स्कीम्स है, हालाँकि तीन साल का लॉक इन रहता है इन स्कीम्स में, बट हम हमेशा एडवाइस करते हैं कि इन्वेस्टर्स एक लॉन्ग टर्म व्यू लेके चले। हो सकता है तीन साल के बाद अगर आप निकालने की कोशिश कर रहे हो, उसमें मार्केट एडवर्स सिनेरियो में हो, तो आपको जो है वोलेटाइल दिखाई दे आपका फंड, और रिटर्न के मामले में आपको कम रिटर्न दिखाई दे या नेगेटिव में भी हो सकता है, क्योंकि इक्विटी ओरिएंटेड फंड है।
हम्म। हम्म।
तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होराइजन आपका होना चाहिए। यही दो डिस्क्लोजर हैं जो मेरी राय में मैं देना चाहूँगा।
ठीक है सर, लंबी अवधि का एक्सपोजर होना चाहिए। जैसे हमने भी आपको बताया था कि कम से कम तीन साल का इन्वेस्टमेंट होराइजन होता है, तीन साल का लॉक इन होता है जब आप किसी Tax Saver Fund में या फिर ELSS में निवेश करते हैं, तो उस लिहाज से आपको इस चीज़ का ध्यान जरूर रखना चाहिए। दोनों में जोखिम काफ़ी ज़्यादा है, ये हम पहले भी डिस्कस कर ही चुके हैं। तो जितेंद्र सर, बहुत बहुत शुक्रिया आज हमारे साथ जुड़ने के लिए। आपसे जब भी बातचीत होती है बहुत कुछ सीखने को मिलता है। Thank you so much sir for joining us today.
धन्यवाद संदीप।
Thank you. तो वक्त हो गया है आज के मुकाबले का फैसला यानी कि नतीजा जानने का। तो जितेंद्र सर के साथ जो हमारी बातचीत हुई और सारे पैमानों को ध्यान में रखते हुए ये नतीजा आया है कि HDFC Tax Saver Fund के मुकाबले Mirae Asset Tax Saver Fund निवेश और टैक्स बचाने के लिहाज से बेहतर है। यानी कि आज के मुकाबले का जो विजेता है वो Mirae Asset Tax Saver Fund है। भले ही दोनों फंड अच्छे हैं, दोनों का इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव लगभग सेम है, रिस्क प्रोफाइल भी सेम है, लेकिन रिटर्न्स, रिटर्न्स के हिसाब से भी देखें तो निवेश के लिए मेरे Tax Saver Fund ही बेहतर है। क्यों? क्योंकि जैसे हमें अभी जितेंद्र सर ने बताया कि इस फंड में अगर आप देखेंगे एच डी एफ सी के कंपैरिजन में जो मिड और स्मॉल कैप का जो एक्सपोजर है वो ज़्यादा है, जिस वजह से पाँच साल की अवधि में अगर आप देखेंगे जो सालाना रिटर्न है वो मेरे Tax Saver Fund का ज़्यादा नज़र आया है, जिस वजह से आज का जो विजेता है वो मेरे Tax Saver Fund है। अगर आप टैक्स प्लानिंग के लिहाज से निवेश करना चाहते हैं, ELSS में निवेश करना चाहते हैं, तो HDFC Tax Saver की तुलना में Mirae Asset Tax Saver Fund ज़्यादा बेहतर है, उसमें आप निवेश कर सकते हैं। इसी के साथ Mutual Fund Muqabla में आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको हमारा आज का ये शो पसंद आया होगा और इस रिसर्च के जरिए आपको अपनी टैक्स प्लानिंग और Mutual Fund निवेश से जुड़े बेहतर विकल्प का चुनाव करने में भी मदद मिलेगी। तो मिलते हैं Mutual Fund Muqabla के अगले एपिसोड में एक और कैटेगरी के दो मजबूत फंड्स के बीच मुकाबले के साथ। तब तक आप देखते रहिए Money9. नमस्कार।